चलो, ये सारे words English में distributive pronoun कहलाते हैं, ये सारे words जो आपके सामने हैं, ये क्या कहलाते हैं, distributive pronoun कहलाते हैं, तो each हमें हर उस जगां पर use करना होता है, जहां या तो बात दो लोगों की या दो से जादा की, none सरफ दो से जादा के लिए, any सरफ दो से जादा के लिए, all सरफ दो से जादा, बाकी ये सारे शब्द किनी दो के लिए, कि बोथ भी दो के लिए, इधर भी दो के लिए, और निधर भी दो के लिए, ये कहीं भी दो से जादा के लिए, कैसे, error कैसे बनेगा, question कैसे आएगा, examiner ने लिख दिया, either of the three girls are intelligent, either of the three girls are intelligent, तो अब हमारे बच्चे को exam में ये पता होना चाहिए, वही बात हो कर रहा है, तीन लड़कियों की, जबकि either शब्तों दिखाता सिरफ दो को है, यानि कोई ऐसा शब्दाना चाहिए, जो दो से जादा को दिखाए, अब दो से जादा को तो each भी दिखा रहा है, पर वर्ब singular लेता है, हमारे sentence में plural है, नन भी दो से जादा को दिखा रहा है, पर वर्ब singular लेता है, हमारे sentence में plural है, तो से जादा को दिखाता है, और वर्ब singular लेता है, और हमारे sentence में तो plural है, और दो से जादा को भी दिखाता है, और वर्ब भी plural लगाता है, ये तीनों भी वर्ब singular लेते हैं, तिरफ इन में से all ऐस नहीं, बोथ भी plural लेता है, बोथ के साथ वर्ब plural क्योंकि दोनों की बात करता है ना इदर नीदर वहां संगेलर लित संस को समझो सेंट्फ क्या कर hear each बहुत तो दिखा solo कर आये न पर बात एक की क्यारा इसलिए वीर सिंग्योलर नन कैれた एक भी नहीं किसले सिंग्योलर ओ digestive more मेंसे कोई एक तो दिखाता कई हो को है पर बाध एक की करता है इसलिए वर्ब singular हो जाती है और इस लिए दो से जादे के लिए और लिए लग रहा है और का मतलब ।ो यहां सारी मतलब तीन लड़किया हैं तो इदर की जैना क्या लगा सकते हैं फिलाल ओल